Hello everyone, welcome back to my channel lifestyle by Yukti. Good morning everyone. तो आज के दिन की शुरुआत हो रही है सभी गमलों में खाद वाला पानी डालने से। ये पानी मैंने खुद घर में प्रिपेयर किया है वेजिटेबल्स और फ्रूट्स के पील्स के साथ। जब आप उनके छिलकों को एक बॉटल में डाल के थोड़ा सा पानी डालोगे तो जितने भी न्यूट्रिएंट्स होंगे वो सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा और फिर आप उसको एक ऑर्गेनिक खाद की तरह यूज़ कर सकते हो अपने प्लांट्स पे डालने के लिए। स्प्रे भी कर सकते हो और आप सॉइल में भी इनको डाल सकते हो। तो आज बारी है कुछ flowering plants को जो मैं लेके आई थी, कुछ पौध लेके आई थी, उनको गमलों में लगाने की। तो यहाँ पे मिट्टी प्रिपेयर हो रही है जिसके अंदर वही मैंने काफ़ी बार ये शेयर कर रखा है कि मिट्टी, सॉइल, वर्मी कंपोस्ट, नीम खली, इस तरह की कुछ चीज़ें मैं डालती हूँ अपनी मिट्टी के अंदर। थोड़ी सी बजरी भी आप मिला सकते हो। और इस तरह से फिर हम मिट्टी को कर देते हैं अच्छे से मिक्स, ताकि जितने भी न्यूट्रिएंट्स हो ना वो सारे सॉइल के अंदर आ जाएं। और फर्टिलाइज़र्स भी हमें जब भी अगर आपको फ्लावरिंग वाले पॉट्स लगाने हैं तो फर्टिलाइज़र्स ऐड करना मस्ट है। और ये है मेरे कुछ फ्लावर्स जो कि मैं अभी लेकर आई हूँ नर्सरी से। और आप लोगों को मैं बता दूँ कि मैं अभी कुछ एग्जिस्टिंग ट्रेस जो हैं मेरी उनको मैं ठीक करने वाली हूँ, तो उनकी भी कुछ ट्रे डेकोरेशन की वीडियोस आने वाली हैं। और साथ ही साथ आज शाम को भी शायद मैं नर्सरी जाऊँ तो कुछ प्लांट्स लेकर आऊँगी। तो दो तीन दिन की जो वीडियोस होंगी वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। ऐसे ही ये है नाइन टू फाइव वाला प्लांट। ये जब तक सनलाइट रहती है तब तक इस पर फ्लावर्स आते हैं। और ऐसे ही इनको लगाना भी बड़ा ईजी होता है। ये पौध जो होती है ईजीली निकल जाती है उनके कंटेनर्स में से और फिर आप इसको सॉइल के अंदर लगा लो। अभी कुछ टाइम के लिए तो एक ही गमले के अंदर तीन तीन चार चार flowering plants हमने लगा दी, क्योंकि ये छोटे छोटे से हैं अभी। जब ये बड़े हो जाएंगे तो हम इनकी रीपॉटिंग कर देंगे, सेपरेट सेपरेट गमलों के अंदर इनको लगा देंगे, क्योंकि ये काफ़ी फैल जाते हैं और काफ़ी सुंदर इनके ऊपर फ्लावर्स आते हैं। और मेनली जब भी आप कभी flowering plants लगाओ ना तो उसके सनलाइट के अंदर उसको ज़रूर रखना, क्योंकि सनलाइट के अंदर ही इस पर फ्लावर्स आएंगे। और फर्टिलाइज़र्स भी आप इसके अंदर टाइम टू टाइम डालते रहना और थोड़ा सा नीम ऑयल का स्प्रे कर देना, उससे इस पर पेस्ट भी नहीं लगेगा और आपके फ्लावर्स जो हैं पूरी समर्स बहुत अच्छे से ग्रो करेंगे। हैंगिंग बास्केट्स के अंदर भी हम इन फ्लावर्स को लगा सकते हैं। अब आ रही है इस मनी प्लांट की, और इसकी भी जो रूट्स थी वो काफ़ी ज़्यादा बाउंड हो गई थी और इसको ब्रीदिंग स्पेस भी नहीं मिल पा रहा था। तो अगर आपके भी किसी प्लांट में ऐसा होना तो यानी कि it's the time for repotting, तो आप उसको रीपॉट कर देना, तभी प्लांट को थोड़ी स्पेस मिलेगी ग्रो होने के लिए और थोड़ा ब्रीथ करने के लिए, तभी वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करेगा। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो don't forget to like, comment, share and subscribe. और ऐसे ही ये जितने भी मैंने पॉट्स यहाँ पे लगाए थे उन सबको हम टू टू थ्री डेज़ के लिए मैं अभी थोड़ा शेडी एरिया के अंदर ही रखूँगी, तो मैंने इनको घर के अंदर रख लिया है। उसके बाद हम इसको सनलाइट के अंदर रखेंगे।